नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों लीजिए, मैं हाजिर हूँ फिर एक नई महत्वपूर्ण जानकारी के साथ में। और आज का टॉपिक है कि नर्सरी से लाए प्लांट को तुरंत क्यों रिपोर्ट नहीं करना चाहिए, रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज इसी विषय में मैं आप लोगों के साथ में बा, बात करूंगी। और उसके पहले मैं थोड़ा सा अपडेट दे देती हूँ कि हमारे जो कोलियस प्लांट है उनकी क्या रंगत हो रही है। तो ये देखिए दोस्तों कितने सुंदर लग रहे हैं हमारे, ब्यूटीफुल लग रहे हैं पूरे। और इनका कलर देखिए ठंड में कितना निखर के आया है दोस्तों। ये वाले जो प्लांट है बहुत ही खूबसूरत है, इसमें फूल नहीं आते लेकिन इनकी पत्तियों का कलर जो है डिफरेंट डिफरेंट कलर का होता है। तो दोस्तों मेरे पास ज़्यादा तो नहीं है, जो भी है सामने है, थोड़ा सा कलेक्शन है तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। जो भी है बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। इनके देखिए कलर कितने सुंदर खिल के आ रहे हैं, बहुत ही ब्राइट कलर लग रहा है, एकदम ग्रीन में रेड कलर की जो धारियां हैं ना बहुत ही खिल के आ रही है। और एक ये देखिए, ये भी एक डिफरेंट कलर का है, ये भी एक डिफरेंट डिफरेंट कलर का है। और ये देखिए, ये भी एक अलग कलर का है। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहा है ये। और एक ये है, एक ये है। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और गार्डन में हमारे कुछ विंटर सीजन के भी फ्लावर है, देखिए कितने सुंदर सुंदर कलर हैं। देखने देखते ही ऐसे मन होता है कि बहुत ही हम देखते ही जाएं। और मन को मोह, मोहने वाले कलर होते हैं, कलरफुल। और ठंड के सीजन के जो भी प्लांट होते हैं बहुत ही खूबसूरत होते हैं। तो देखिए आज मैंने पानी नहीं डाला है, मतलब दो दिन से पानी नहीं डाला। और दोस्तों एक जानकारी ये भी मैं देती हूँ कि डेली ठंड में पानी नहीं डालना चाहिए और शावर भी नहीं करना चाहिए दोस्तों। अगर शावर आप करो तो सुबह के वक्त मॉर्निंग में आप शावर कर करिएगा, अन्यथा शाम के समय बिल्कुल शावर ना नहीं करिएगा, क्योंकि शाम के समय अगर शावर हम करते हैं तो फंगस लग जाती है। और दोस्तों मैंने पानी नहीं डाला है और आज शाम को डालूंगी मैं। और अभी मैं डालने पाई हूँ तो थोड़े से मेरे प्लांट बेजान से दिख रहे होंगे, लेकिन फूलों की कमी नहीं है, ये देखिए। और थोड़ा सा मेरा गार्डन का वर्क भी चल रहा है, तो उसके साथ साथ मैं ये भी वीडियो भी बना रही हूँ, क्योंकि मैंने काफ़ी प्लांट ख़रीद के लाई हूँ तो उसको मैंने रिपोर्ट नहीं करा है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये जानकारी मैं आप लोगों को दे दूं। और ये देखिए दोस्तों सलोसिया, ये भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और अभी इसमें पानी डालूंगी तो एकदम ब्राइट कलर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम टॉपिक पे आ जाते हैं। और ये देखिए ये कितने सुंदर सुंदर कलर के जीनिया हैं। वैसे इनका लास्ट टाइम है, ये सिर्फ सीड्स के लिए रखे हुए हैं मैंने।
और इधर ये देखिए गुलदाउदी का कलेक्शन। तो चलिए दोस्तों, हम टॉपिक पे आते हैं और एक चीज़ और मैं दिखाती हूँ आपको कि ये देखिए, ये पूरे मेरे डहेलिया रखे हुए हैं। और इधर देखिए, इसकी रंगत कितनी प्यारी लग रही है दोस्तों। इसमें पानी पड़ा गया है, लेकिन कलर बहुत और थोड़ा सा छाँव में है ये। वहाँ पर डायरेक्ट धूप आती, लेकिन ये प्लांट थोड़ा छाँव में है तो इसका कलर बहुत ही सुंदर है, ब्राइट कलर है एकदम। और इधर हमारा ये मेरी गोल्ड का कलेक्शन रखा। दोस्तों, मैंने कल ही दवाई डाली है, इसलिए मैंने पानी नहीं डाला है, क्योंकि स्प्रे किया था कल सुबह दवाई का, और दवाई भी आप समय समय पे डालिएगा। और दोस्तों, एक जानकारी ये भी देती हूँ कि इन दिनों में फंगस बहुत लगती है, जो प्लांट की पत्तियाँ हैं वो मुड़ जाती है, करली हो जाती है। तो हमें हर पंद्रह दिन बीस दिन में नीम ऑयल का स्प्रे, और या तो आप घरेलू अगर करना चाहे तो नीम की पत्ती और जो कनेर होता है ना, जो पीला वाला कनेर, उसकी पत्तियाँ, ये दोनों पत्तियों को अच्छे से उबाल लो, तोड़ लो, नीम की पत्ती और कनेर की पत्ती, इनको उबाल लो और उसमें थोड़ा सा शैम्पू आता है जो एक लीटर पानी में चार पाँच बूंद शैम्पू का डाल लो और वो काढ़ा डाल लो थोड़ा सा, आधी गिलास काफ़ी होता है वो, जैसे दो लीटर पानी में बनाए तो आधी गिलास या एक कप काफ़ी होता है। वो काढ़ा बहुत कड़वा होता है, उससे घरेलू नुस्खे से भी आप स्प्रे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम टॉपिक पे आते हैं कि क्यों हम नर्सरी से लाए वाले प्लांट को तुरंत हम रिपोर्ट नहीं कर सकते। तो दोस्तों, पहली बात तो ये है कि जब नर्सरी में रखे रहते हैं तो वहाँ का वातावरण कुछ और होता है, वहाँ की वो जो जगह होती है तो वहाँ का क्लाइमेट होता है तो वहाँ एक अलग होता है, क्योंकि और भी प्लांट, बहुत सारे प्लांट रहते हैं और जो वहाँ की मिट्टी है वो उसमें जैसे बच्चा जहाँ कह लो इंसान की भी ऐसी ही बातें होती है कि इंसान जब ऐसी जगह में रहता है, वो एकदम चेंज जगह में जाता है तो उसको एक दो दिन तो नींद नहीं आती है, बिस्तर चेंज होता है, वातावरण चेंज होता है तो नींद नहीं आती है, सही नहीं लगता है। तो इसी प्रकार हमारी जो प्रकृति है, जो प्रकृति के जो पेड़ पौधे हैं उनमें भी यही भाव होता है। और दोस्तों मैं बताऊं, ये देखिए गोबर खाद मैंने लेके आई हूँ और ये मैंने सुखा ली है, तो ये भी साथ साथ मैं बता रही हूँ। तो दोस्तों मैं बात कर रही थी कि नर्सरी से लाते हुए तो वहाँ का वातावरण, तो जब हम प्लांट लेके आते हैं, ये देखिए मैंने ये सारे प्लांट्स लेके आई हूँ। अब मैं इसको रिपोर्ट तुरंत नहीं कर किया है मैंने, अब मैं इसका रिपोर्ट करूँगी। मैं जब भी कोई भी नर्सरी से लेके आती हूँ तो मैं तीन चार दिन दिन, हफ्ता भर तो मैं रिपोर्ट करती नहीं हूँ और कई बार ऐसा हो जाता है कि बहुत सारे काम ऐसे चलते हैं कि हम डिले हो जाता है और मेरा काम तो थोड़ा सा फ़ंक्शन के कारण और बीच में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी तो मेरा रिपोर्ट करने का बहुत सारा काम डिले हो गया तो अब मैं रिपोर्ट करूँगी। तो दोस्तों, आठ दिन बाद में जब वहाँ के वातावरण से और हम अपने वातावरण में लेके आते, अपने गार्डन में लेके आते, क्योंकि वहाँ कैसी धूप मिल रही, हमारे यहाँ कैसी धूप मिल रही, ये सारी चीज़ अंतर हो जाते हैं। और अगर हम तुरंत प्लांट को रिपोर्ट कर देते हैं तो प्लांट शॉक्स में आ जाता है, शॉक में आ जाता है मतलब बीमार पड़ जाता कह लो, बीमार पड़ जाता है। तो जगह चेंज होने से बीमार पड़ जाता है, शौक में आ जाता है तो इसलिए हमको तुरंत रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। जब जैसे लेके आओ आप तो एक हफ़्ते रखो, दस दिन रखो या चार पाँच दिन तो रखना ही चाहिए दोस्तों, चार पाँच दिन तो वहाँ का वातावरण और यहाँ का वातावरण चेंज होकर वो जब यहाँ जब हम अपने घर में लाते हैं, छत पे रखते हैं बालकनी में रखते हैं तो यहाँ के वातावरण में वो ऑब्जर्व कर लेता है यहाँ रहने लगता है तो फिर आप उसको रिपोर्ट कर दें। जब रिपोर्ट करें, रिपोर्ट करोगे तो तब भी आप ध्यान रखिएगा कि पूरी मिट्टी नहीं हटाना। जब आप रिपोर्ट करोगे तो जो ग्रो बैग से आप मिट्टी हटाओगे तो पूरी आधी मिट्टी हटाइएगा मतलब पूरी जड़ नहीं दिखना चाहिए। उससे भी क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जो मिट्टी बनाते हैं, खाद डालते हैं, उसमें खाद डालते हैं, फंजीसाइड डालते हैं या नीम खली डालते हैं, जो भी चीज़ डालते हैं, जो मटेरियल डालते हैं हम अच्छे प्लांट को बनाने के लिए, तो एकदम डायरेक्ट जो जड़ होती है, जड़ में अगर वो टच होते हैं तो उससे भी एकदम प्लांट को एकदम डायरेक्ट मतलब तेज़ तेज़ जो चीज़ मिलती है, fertilizer जो मिलता है, तो वो उससे भी हमारे प्लांट कभी-कभी मर जाते हैं, शौक में आके और मर जाते हैं। इसलिए आप पूरी मिट्टी ना हटाइएगा, आधी मिट्टी हटाइएगा ग्रो बैग की, और फिर आप ट्रांसफ़र कर दीजिए, कर दीजिएगा। और अगर छोटे पौधे होते हैं तो छोटे पौधे में तो आप fertilizer बहुत कम डालिएगा, बिल्कुल मतलब दस परसेंट या ट्वेंटी परसेंट, दस बीस परसेंट डालिएगा। जब हम बड़े पौधे लेके आते हैं, बड़े प्लांट लेके आते हैं, उसमें आप फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट खाद मिला सकते हो, तो उसमें इतना असर नहीं होगा। तो छोटे पौधे में तो आप बिल्कुल fertilizer ना डालिएगा। तो दोस्तों, और शौक में भी आ जाते हैं प्लांट, तो जब वो अपने वातावरण में आ जाते उसके बाद में आप, और जब रिपोर्ट करते हो ना, तो रिपोर्ट करने के बाद में उसको डायरेक्ट धूप में नहीं रखना दोस्तों। कम से नहीं कम दो दिन तीन दिन आप उसको ऐसी जगह में रखिएगा। पहले दो दिन तो आप मतलब छाँव में रखिए, बस ब्राइट लाइट आती रहे, बिल्कुल अंधेरा नहीं होना चाहिए, मतलब ब्राइट लाइट आती रहे लेकिन धूप नहीं पड़ना चाहिए। फिर आप एक दिन ऐसे जगह में रखें जहाँ नेट के नीचे हो या कोई पेड़ के नीचे हो, तो थोड़े बहुत एक दो घंटे की धूप मिलना चाहिए, तो फिर प्लांट बहुत ही अच्छे से आपका चलेगा।
और दोस्तों, जब आप रिपोर्ट करते हो तो रिपोर्ट जब करते हो तो पहली बारी में उसको अच्छे से पानी दीजिएगा, क्योंकि जब वो नई मिट्टी में जाएगा और नई खाद जब मिलती है उसको तो एकदम गर्मी पड़ जाती है उनकी जड़ों में, इसलिए आप पानी बिल्कुल फुल डालिएगा। ऐसे रिपोर्ट करने के बाद आप ऐसा पानी डालिएगा कि ड्रेनेज होल से बाहर पानी निकल जाए, मतलब पूरी मिट्टी तर होना चाहिए। एक बार फर्स्ट टाइम में जब आप रिपोर्ट कर रहे हो, जब जब बिल्कुल तर कर देना चाहिए कि पूरा गीला हो जाए। उसके बाद में फिर भले ही आप समय के अनुसार, जैसे ठंड के दिन है तो डेली पानी ना दीजिए, जब देख लीजिए कि हाँ मिट्टी सूख गई है फिर आप पानी डाल डालिएगा। तो क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ज़्यादा पानी से दलदली मिट्टी होने से एकदम छाँव में रहता है दो तीन दिन, और हम लगातार लगातार अगर पानी डालेंगे तो फंगस भी लग जाती है। तो आप पहली बार में खूब अच्छे से पानी डालिएगा, फिर उसके बाद में आप कम कम पानी डालिएगा, देख कर पानी डालिएगा कि जगह सूख गई है, गमला की जो मिट्टी है सूख गई है। फिर आप मतलब ये है कि मॉइस्चर बना रहे, मॉइस्चर बना रहे, एकदम बिल्कुल सूखे, एकदम नीचे तक के सूखे नहीं मिट्टी। तो आप इस प्रकार रिपोर्ट कर सकते हैं। तो ये कारण है कि आप नर्सरी से लाए वाले तुरंत रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।